नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हम लोगों ने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें फ्रॉम द वेरी बेसिक से लेके और एडवांस्ड astrology तक पढ़ाएंगे। और आज मैं अभी लास्ट वीडियो से कुछ ऐसे नियम आपको बता रहा हूं जो प्रेडिक्शन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और कुंडली में उन नियमों को आप लगाएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे, ऑथेंटिक रिजल्ट मिलेंगे आप। तो कुछ नियम मैं बता चुका हूं पहली क्लास में, जिन्होंने ना देखे हों वो देख लें। बाकी नियम मैं आज बताऊंगा और फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर बताऊंगा आपको, तो उससे आपको बहुत सुविधा होगी। ये देखना बहुत जरूरी है। तो समय वेस्ट ना करते हुए मैं नियमों की शुरुआत करता हूं और आपको बताता हूं कि नियम कौन-कौन से हमारे पास होते हैं। देखिए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है, वो कहता है कि यदि विचारणीय भाव से, यदि विचारणीय भाव से तीसरे, छठे, ग्यारहवें पाप ग्रह बैठे हों तो वह अपनी दशा में विचारणीय भाव संबंधी सुख उत्पन्न करेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट है नियम, शायद आप लोगों ने सुना भी ना हो कि यदि सपोज कीजिए कि अगर आपका पांचवां भाव है और पांचवें भाव से तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में अगर पाप ग्रह बैठे हैं, तीसरे में पाप ग्रह बैठा है या छठे में बैठा है या ग्यारहवें में बैठा है, तो जब भी उसकी दशा आएगी, अंतर्दशा आएगी, तो पांचवें भाव के रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। तो इसलिए आपको ये पॉइंट बहुत अच्छी तरह ध्यान रखना है कि जब भी किसी भाव का आप रिजल्ट देखते हैं, किसी ग्रह की अंतर्दशा आती है, तो आप ये चेक कर लीजिए कि वो किस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां है। जिस भाव से वो तीसरा, छठा या ग्यारहवां है, उस भाव संबंधी तो वो सुख उत्पन्न करेगा। ये आप बाई डिफॉल्ट देखिए इस चीज कि जब भी कुंडली देखें आप ये देख लें कि चलिए शुक्र की अंतर्दशा चल रही है सपोज कीजिए, या शनि की अंतर्दशा चल रही है, तो आप ये देख लीजिए कि शनि कौन से भाव से तीसरा या कौन से भाव से छठा या कौन से भाव से ग्यारहवां बैठा है। तो जिस भाव से भी तीसरा बैठा है, छठा बैठा है या ग्यारहवां बैठा है, उस भाव संबंधी अच्छे फल करेगा शनि। तो विचारणीय भाव से यदि तीसरे, छठे, ग्यारहवें पाप ग्रह बैठे हों, लेकिन शर्त यह है कि पाप ग्रह होना चाहिए, मतलब शनि वहां मंगल होना चाहिए, कोई ऐसा ग्रह होना चाहिए, शुभ ग्रह नहीं होना चाहिए। शनि की दशा है और शनि से तीसरे मंगल बैठा है तब तो ठीक है, लेकिन अगर शुभ ग्रह बैठा है तो उसका ठीक नहीं। तो वो ध्यान रखना है कि विचारणीय भाव से तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में अगर पाप ग्रह बैठे हों तो वह अपनी दशा में विचारणीय भाव संबंधी सुख उत्पन्न करते हैं। दूसरा नियम क्या है? दूसरा नियम बोलता है कि जिस भी भाव का विचार आपको करना हो, जिस भी भाव का विचार आपको करना हो, वो अपनी दशा अंतर्दशा में विचारणीय भाव को बिगाड़ेंगे। कौन बिगाड़ेंगे? जो उस भाव के स्वामी के शत्रु हैं। जैसे चौथे भाव का आपको विचार करना है तो चौथे भाव का स्वामी का जो शत्रु है उसकी अंतर्दशा जब होगी तो वो चौथे भाव के स्वामी को, चौथे भाव को बिगाड़ेगी, चौथे भाव का नेगेटिव फल करेगी। सपोज की जैसे ये नीचे कुंडली दी गई है, इस कुंडली में आपने ये देखना है कि शनि की दशा है। अब शनि की दशा हुई तो आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, सोचने वाली बात यह है, क्योंकि आपका लगन का स्वामी सूर्य है और शनि और सूर्य में मित्रता नहीं है, इसलिए शनि की दशा में आपके स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है, माइनर हेल्थ इश्यूज आपको हो सकते हैं शनि की दशा के अंदर। बृहस्पति की दशा आ जाती है, बृहस्पति आपके सूर्य का मित्र है, जो लगन है उसका मित्र है, तो ऐसे केस में स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। तो आपको देखना होगा, यही चीज में दिखाने की कोशिश की है कि पहले हमको कोई भी एक जो हाउस एग्जामिन करना हो, suppose we have to examine the first house, तो Saturn is the enemy of sun, तो उसके मेजर और माइनर पीरियड में आपको बॉडी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। जुपिटर फ्रेंड है सन का, तो उससे संबंधित चीजें अच्छी होंगी। तो ऐसे ही हर भाव के लिए लगा लीजिए। दूसरे भाव के लिए लगाना हो, दूसरे भाव का स्वामी बनता है बुध, तो शनि की दशा में दूसरे भाव के रिजल्ट अच्छे मिल सकते हैं, क्योंकि शनि और बुध जो हैं वो आपस में मित्र हैं। तो ये इस तरीके से आपको नियम ये लगाना है। इसके बाद का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है। विचारणीय भाव से यदि पहले, चौथे, पांचवें, सातवें, नवें और दसवें स्थान, पहले, चौथे, पांचवें, सातवें, नवें और दसवें स्थान में शुभ ग्रह बैठे हों तो विचारणीय भाव की वृद्धि करेंगे। इसमें दूसरा भाव और जोड़ लीजिए, आपने दूसरा भाव छूट गया है इसके अंदर। पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा, सातवां, नवां और दसवां, यानी केंद्र, त्रिकोण और दूसरा भाव। इन भावों में अगर शुभ ग्रहों का प्रभाव ज्यादा है, मतलब ये कुल मिला के सात स्थान बनते हैं, तो सात स्थानों में से अगर चार स्थानों में शुभ ग्रह का प्रभाव ज्यादा है, शुभ ग्रह बैठे हैं या शुभ ग्रह देख रहे हैं, तो उस विचारणीय भाव की वृद्धि होगी। और अगर उस विचारणीय भाव से इन सात स्थानों में अशुभ ग्रह का प्रभाव है तो उस विचारणीय भाव की हानि होगी। कुछ नहीं करना, जो भी आपका विचार आप कर रहे हो उस भाव को लगन बना लीजिए। अगर आप छठे भाव का विचार कर रहे हैं तो छठे भाव को लगन बना लीजिए और उससे फिर आप पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा, सातवां, नौवां, दसवां भाव देखिए कि कैसे ग्रह बैठे हैं। आठवें भाव का विचार करना हो तो आठवें भाव को लगन बना लीजिए और फिर उससे ही सब भावों को देखिए कि कैसे ग्रह वहां पर बैठे हैं, तो उसी हिसाब से आपको ये मिल जाएगा।
तो ये नियम, एक नियम ये है, एक नियम ये भी है कि पाप ग्रह जहाँ बैठते हैं, अशुभ ग्रह जहाँ बैठते हैं या जिनके बगल में बैठते हैं, उन भावों को नष्ट करते हैं। ये नियम है, सिद्धांत आपको लगाना चाहिए। शन, मंगल किसी भाव में बैठा तो पाप ग्रह बैठा तो उसको भाव को थोड़ा हानि तो पहुंचाएगा। हाँ, अगर वो अपने भाव में बैठा है तब नहीं, तब तो वो अपने भाव में तो हानि पहुंचा ही नहीं सकता, तब तो अपने भाव की वृद्धि करेगा। तो ये ध्यान रखना है कि पाप ग्रह जहाँ बैठते हैं या जिसको देखते हैं वहाँ पर हानि करते हैं। फिर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है लग्नेश के बारे में। लग्नेश के बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? जिस भाव में लग्नेश जाता है उस भाव की समृद्धि होती है, वृद्धि होती है। अगर लग्नेश पाँचवें भाव में गया तो पाँचवें भाव की वृद्धि होगी। लग्नेश अगर सातवें भाव में गया तो सातवें भाव की वृद्धि होगी, यानी वैवाहिक जीवन के अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। पाँचवें में गया तो आपको हायर एजुकेशन अच्छी मिलेगी, बुद्धि विवेक अच्छा मिलेगा, संतान संबंधी सुख प्राप्त होगा। लग्नेश अगर छठे भाव में गया तो आपको नौकरी मिलेगी, रोग और ऋण से लड़ने की क्षमता मिलेगी। आपने कोई लोन लिया हुआ है तो आप उसकी ईएमआई उतार सकेंगे आराम से। तो लग्नेश जिस भी भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा, ये भाव आपको ध्यान रखना है, उस भाव के पॉजिटिव रिजल्ट्स में वृद्धि करेगा। तो ये बात अगर आप ध्यान रखेंगे तो ये आप बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। इसमें मैं एक चीज और जोड़ देता हूँ, आल्दो मैंने वो नियम आगे शायद लिखा हो, पर फिर भी लग्नेश के साथ साथ भाग्येश को भी ऐसा आप लेके चलिए कि भाग्येश भी जिस भाव में जाता है उस भाव की वृद्धि करता है। भाग्य भाव का स्वामी जिस भाव में जाता है उस भाव की वृद्धि करता है। इसी प्रकार लाभेश यानी ग्यारहवें भाव का स्वामी जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा, या जो भी भाव का स्वामी ग्यारहवें भाव में आएगा उस भाव की वृद्धि होगी। ये तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रख लीजिए कि लग्नेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि होगी, भाग्येश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि होगी, और लाभेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि होगी। इसके बाद पॉइंट आता है कि यदि कोई ग्रह दो घरों का मालिक है, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा को छोड़ के बाकी ग्रहों की तो दो राशियाँ हैं, ये तो हम जानते ही हैं, तो पहला फल कहाँ का होता है? तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो मेन प्ले रोल प्ले करती है वो करती है मूल त्रिकोण राशि। हर ग्रह की अपनी मूल त्रिकोण राशि है, जिनकी दो राशियाँ हैं उनकी मूल त्रिकोण राशि है। तो मूल त्रिकोण राशि का प्रभाव ज्यादा होता है ग्रह के ऊपर। अगर कोई ग्रह ऐसा है जिसकी मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में है और दूसरी राशि भले ही त्रिकोण में हो, तो यही कहा जाएगा भाई ये षष्ठेश का प्रभाव लेके चल रहा है, छठे का प्रभाव लेके चल रहा है। तो मूल त्रिकोण राशि का प्रभाव बहुत अधिक होता है, इतना ध्यान रखिए कि जिस ग्रह की मूल त्रिकोण राशि अगर छठे, आठवें, बारहवें भाव में है तो वो षष्ठेश, अष्टमेश या द्वादशेश ही कहलाएगा, भले ही उसकी दूसरी राशि केंद्र में हो या त्रिकोण में हो। ये इस अंदर आपको ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन लग्नेश के लिए ऐसा नहीं है। लग्नेश के केस में ऐसा माफ है कि लग्नेश अगर उसकी मूल त्रिकोण राशि आठवें भाव में, छठे भाव में या बारहवें भाव में पड़ जाए तो उस केस में वो हानि नहीं करता, लग्नेश शुभ ही रहता है। वो कहते हैं कि लगन का स्वामी होने के कारण जो शुभता उसमें रहती है वो रहेगी उसके अंदर। जैसे वृश्चिक लगन है, वृश्चिक लगन में मंगल लगन और छठे घर का मालिक बनता है, मंगल लगन का मालूम होता है और छठे घर का मालिक बनता है वृश्चिक लगन में। और वृश्चिक लगन में जो आठ नंबर राशि है तो वो राशि का स्वामी हो गया मंगल, और छठे भाव में जो राशि है वो आती है एक नंबर राशि, एक नंबर राशि का स्वामी हो गया मंगल। अब एक नंबर राशि मूल त्रिकोण राशि है तो मूल त्रिकोण राशि के फल जायज देने चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी वो हानि नहीं करेगा क्योंकि वो लग्नेश है। तो लग्नेश के केस में ये ध्यान रखना है कि लग्नेश अगर छठे, आठवें, बारहवें भाव का भी स्वामी हो, उसकी मूल त्रिकोण राशि वहां पर हो, तो वो हानि नहीं करता। तो ये थे कुछ नियम जो मैंने आपको बताने थे, आशा करता हूं आपको समझ में आए होंगे। इसके बाद मैं आपको और कुछ जो अद्भुत नियम है कुंडली प्रेडिक्शन करने के लिए वो आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। इसके साथ साथ मैं अनाउंसमेंट करना चाहता हूं, जो लोग भी astrology सीखना चाहते हैं बेसिक से लेकर एडवांस तक, वो ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा कोर्स जल्दी ही शुरू करने वाले हैं, दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।